नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे sinus की प्रॉब्लम क्या होता है, sinuses क्या होता है, sinusitis क्या होता है, ये समस्या आखिर है क्या, क्यों होती है और इसका इलाज के बारे में अगर हम बात करें तो कहाँ से और कौन सा सबसे सर्वश्रेष्ठ इलाज आप इसका ले सकते हैं। तो अगर आप sinuses या sinus के बारे में जानना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में, और हाँ, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को और सबसे पहले जानते हैं कि sinus असल में होता क्या है या sinuses होता क्या है। हमारे जो ह्यूमन स्कल है, मतलब जो ये हमारा अगर हम कहें खोपड़ी है, जो फेस है, ठीक है, इसका जो स्कल है, जो हड्डियां हैं, अगर आप उसको देखेंगे, जैसा कि आप यहाँ पे इमेज में भी देख पाएंगे, वहाँ पर मेन चार गड्ढे होते हैं मुख्य तौर पर। दो ये, जैसे आप ये तो महसूस भी कर सकते हैं, ठीक है, और दो होते हैं यहाँ, जहाँ पे ये आईब्रो या ऐसे मिल रही है, ये यहाँ साइड में और फोरहेड के बीच में, ये कहलाते हैं sinus. अब इन sinus का काम क्या है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसी से ही sinuses की समस्या का जन्म होता है। असल में ये जो sinus होते हैं ये हमारे बॉडी के लिए या ये कहें हमारे नाक के लिए mucus तैयार करते हैं, mucus बनाते हैं और उसको सिक्रीट करते हैं। यहाँ पे अब mucus बनता है और यहाँ पर सिक्रीट होता है। इसीलिए जब आप देखते हैं कि किसी व्यक्ति को अगर कोल्ड हो गया है, ठीक है, तो वहाँ पर उसे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है सांस लेने में। क्यों? क्योंकि तब इन sinuses में जो mucus का क्रिएशन है, प्रोडक्शन है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसीलिए यहाँ पे आपको ब्लॉकेज फील होती है और इसी कारण से आप देखोगे कि आपको सर दर्द की प्रॉब्लम होती है, क्योंकि mucus बना और वो ब्लॉक हो गया, जिसकी वजह से आपको सांस लेने और छोड़ने में प्रॉब्लम आती है और आपको सर दर्द की शिकायत हो जाती है। तो ये तो बात हुई sinuses की, लेकिन sinusitis किसको कहते हैं, ये क्या चीज़ है और ये कौन सी समस्या है, इसको भी समझेंगे। देखिए, इसको समझने से पहले आप एक छोटे से एग्जाम्पल से समझने की कोशिश कीजिए। कई बार आपने देखा होगा कि कहीं पर पानी जमा होता है। अब जब वहाँ पे पानी जमा होता रहता है तो वहाँ पे एक दिन, दो दिन, हफ्ते बाद आप देखते हैं कि वहाँ से स्मेल आनी शुरू हो जाती है। ऐसा होता क्यों है? क्योंकि जो उसमें बैक्टीरिया है वो उसको सड़ाना शुरू कर देता है और जितना वो सड़ता जाता है उतनी ही स्मेल बढ़ती जाती है। कुछ ऐसी ही समस्या होती है sinusitis में और sinusitis में, क्योंकि जब हमारे sinuses mucus क्रिएट कर रहे हैं लेकिन वो mucus सिक्रीट नहीं हो पा रहा, यानी बाहर नहीं आ पा रहा, नाक में नहीं आ पा रहा और वहाँ पे ब्लॉकेज हो गई है, तो अंदर अंदर वो mucus क्या होने लग जाता है, सड़ना शुरू कर देता है। क्यों? क्योंकि आपकी नाक से जैसे ही कोई बैक्टीरिया, कोई infection अंदर गया तो वो क्या करता है, आपके उस mucus को सड़ाना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से यहाँ पे ब्लॉकेज आ जाती है और अंदर ही अंदर वो सड़ता है और उसके बाद वो फंगस बनता है और उसके बाद अलग-अलग तरीके की प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं।
तो मोटे-मोटे तौर पर हम क्या कह सकते हैं कि जो हमारा कफ बन रहा है, जो mucus बन रहा है, अगर वो बन सही रहा है लेकिन बाहर नहीं निकल पा रहा और वो अंदर ही अंदर सड़ने लग जाता है, तो उसी को कहा जाता है sinuses की प्रॉब्लम। जिसमें अगर हम लक्षणों की बात करें तो सर में दर्द रहना, आमतौर पर स्मेल ना आना, आपके अंदर ही अंदर आपको स्मेल महसूस होना, कुछ इस तरीके के लक्षण आपको देखने को मिलते हैं। और बुखार भी इसका एक लक्षण है जो आपको 6, 8 या 10 दिन तक भी लगातार रह सकता है। इसके साथ साथ बेचैनी होना, आंखों से पानी आना, नाक बहना भी इसके कुछ लक्षण हैं और सांस लेने में समस्या होना तो आम तौर से होता ही है। तो यहाँ तक हमने क्या समझा कि sinuses की प्रॉब्लम है क्या। और अब बात करते हैं कि हमें अगर इससे निजात पाना है, इससे ठीक होना है तो किस तरीके से हो सकते हैं। देखिए, sinuses की जो प्रॉब्लम है वो दो तरीके से होती है। एक होती है एक्यूट, जो अचानक से हुई, 2 3 4 दिन में हुई और सिवियर कंडीशन तक चली गई। और एक होती है क्रोनिक, जो धीरे धीरे सर्कमस्टांसेस की वजह से, जो डस्ट आपके अंदर जा रहा है उसकी वजह से, या कोई बैक्टीरिया जाते जा रहा है उसकी वजह से हो जाती है। चाहे ये एक्यूट हो, मतलब अचानक से या जल्दी से होने वाली समस्या, या फिर क्रोनिक हो, दोनों का ही ट्रीटमेंट पॉसिबल है अगर आप चाहें तो। लेकिन हो सकता है आप में से बहुत सारे दर्शक जो देख रहे हैं अभी उनको एक सवाल होगा मन में कि हम तो इसका ट्रीटमेंट ले रहे हैं, हमें आज सच कोई इसका सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट नहीं मिल रहा, या फिर जैसे ही हम दवाई छोड़ देते हैं तो समस्या दोबारा बन जाती है। जी हाँ, अगर आप एलोपैथिक मेडिसिन ले रहे हैं तो ये समस्या आपकी बार-बार बनती रहेगी, क्योंकि आप सब जानते हैं, हम सब जानते हैं कि एलोपैथ की दवाइयों से हमारी जो समस्या है वो दबती है, बस कुछ टाइम के लिए कंट्रोल होती है, ख़त्म नहीं होती। अगर आप किसी भी बीमारी को, समस्या को अपने शरीर से ख़त्म करना चाहते हैं तो उसके लिए दो ही हमारे पास उपचार हैं जो आम तौर पर हम देखते हैं। एक होता है आयुर्वेदिक और एक है होम्योपैथिक। जी हाँ, होम्योपैथिक। होम्योपैथिक यहाँ पर मैं आपको कहूँगा सर्वश्रेष्ठ है, और ये तो आप भी जानते हैं कि सांस से जुड़ी समस्याओं के लिए होम्योपैथिक की दवाइयाँ सबसे ज़्यादा असरदार मानी जाती हैं। तो होम्योपैथिक की दवाइयाँ इतनी असरदार मानी क्यों जाती हैं, इसको भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। मैं क्यों कह रहा हूँ होम्योपैथिक सर्वश्रेष्ठ है। जब कोई भी पेशेंट होम्योपैथिक की मेडिसिन लेता है तो होम्योपैथिक की मेडिसिन सबसे पहला काम क्या करती है, जड़ पर काम करती है। मतलब जड़ क्या है sinuses में कि हमारा जो mucus बन रहा है वो ब्लॉक हो गया है, तो हमें वो ब्लॉकेज खोलनी है, जो सिक्रीशन नहीं हो रहा वो सिक्रीट कराना है, दैट्स इट। तो जो होम्योपैथिक की मेडिसिन है वो डायरेक्ट आपके मेन जड़ पर काम करता है। दूसरी चीज़, इसकी जो दवाई है वो आपके पेट में जाके डाइजेस्ट होके उसके बाद काम नहीं करती, डायरेक्ट आपके मुंह में जाते ही काम करना शुरू कर देती है। ऐसा क्यों कह रहा हूँ, आप खुद सोचिए। जब आप कोई भी होम्योपैथिक की मेडिसिन लेते हैं तो वो होती क्या है, छोटी-छोटी शुगर बॉल्स। आप जैसे ही उसे जीभ पे रखते हैं, चूसना शुरू करते हैं और वो मुंह में ही डाइल्यूट हो जाती है और जीभ से ही आपके ब्लड में मिलके अपना काम करना शुरू कर देती है। इसीलिए जो इसके रिजल्ट है वो बड़े असरदार और बड़ी जल्दी देखने को मिलते हैं। और सबसे अहम चीज़, ऐसा होता क्यों है? क्योंकि जो होम्योपैथिक मेडिसिन होती है ना वो अल्कोहल बेस्ड है। अगर आपने कभी अल्कोहल पी है या पीते हैं तो आपने देखा होगा कि अल्कोहल जैसे ही आप पीते हैं आपको हार्डली एक मिनट के अंदर अंदर उसका असर होना शुरू हो जाता है। तो अल्कोहल बेस्ड है, इसीलिए जो इसका असर है वो बहुत ही फास्ट पेस पे होता है, बहुत फास्ट स्पीड से होता है। तो मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आपको अच्छे से समझ आ गया होगा जो ये sinusitis होता है, जो हम कहते हैं म्यूकस के सड़ने को हम बोलते हैं sinusitis, ठीक है। तो जो ये होता है ये असल में है क्या, क्यों होता है। और हाँ, एक और चीज़ हो सकता है यहाँ पे कुछ लोगों को यहाँ पे कंफ्यूजन रह गई हो कि सर ये होता क्यों है। एक मैंने आपको बताया ना कि जब किसी भी तरीके का infection हमारे अंदर जाता है तो वो ये काम कर देता है। यहाँ पर कुछ और भी रीजंस देखने को मिलते हैं कि कई लोग जैसे ज़्यादा पॉल्यूशन में रहते हैं या उसको कोई चीज़ एलर्जी करती है, स्मोक करते हैं, तो भी sinuses की प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। और अगर आपको या आपके परिवार में किसी को ये समस्या है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये रिवर्सिबल है, ये ठीक हो सकती है। बस आपको एक छोटा सा काम करना है कि अगर आपके मन में कोई डाउट है या इसके बारे में या हमारे से इलाज के बारे में आप जानना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए नंबर्स पर कॉल करके Bharat Homeopathy के डॉक्टर से फ्री ऑफ कॉस्ट कंसल्ट कर सकते हैं। क्योंकि जब पेशेंट्स हमारे यहाँ आते हैं तो डॉक्टर्स उनकी सबसे पहले हिस्ट्री जानते हैं, उनके बारे में समझते हैं, उनका जो नेचर है उसके बारे में देखते हैं कि क्या उन्हें पसंद है क्या नहीं पसंद है, उसके हिसाब से उनको दवा दी जाती है जिसका बेस्ट रिजल्ट उन्हें बहुत ही जल्दी देखने को मिलता है। तो फिर भी अगर आपके मन में अभी कोई सवाल है जो आप पूछना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट हमारे डॉक्टर्स को कॉल करके पूछ सकते हैं। इसी नंबर पर कॉल करके आप हमारे डॉक्टर से अपॉइंटमेंट लेके मिल भी सकते हैं या फिर आप कमेंट सेक्शन में भी अपना सवाल छोड़ सकते हैं। सो, अब मैं आप सबसे इजाज़त लेना चाहूँगा, मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।